Bihar में महागठबंधन एक बार फिर BJP के साथ बड़ा खेला कर गया। पूरे देश में BJP जिस मुद्दे का विरोध कर रही थी, एक बार फिर उसी मुद्दे का समर्थन उसे Bihar में करना पड़ गया। जातिगत जनगणना और जाति के आर्थिक सर्वे के बाद अब आरक्षण के मामले में भी BJP को Bihar की महागठबंधन सरकार का समर्थन करना पड़ा है। तो क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। Bihar विधानसभा में एससी, एसटी और OBC आरक्षण संशोधन विधेयक पास हो गया। विधानसभा में इस विधेयक को ध्वनिमत से सर्वसम्मति से पास किया गया। दो दिन पहले नीतीश कैबिनेट ने इसको लेकर मंजूरी दी थी। संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने इस विधेयक को विधानसभा में पेश किया और ध्वनिमत से इसे पास कर दिया गया। इस विधेयक के कानून बनने के बाद Bihar में आरक्षण का दायरा 50 फीसदी से बढ़ाकर पैंसठ फीसदी हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस को मिले 10 प्रतिशत आरक्षण को जोड़कर यह संख्या पिछहत्तर प्रतिशत हो जाएगी। विधानसभा के बाद अब इसे विधान परिषद से भी पास किया जाएगा और संभावना है कि वहां भी ये ध्वनिमत से पास हो जाएगा और इसके बाद राज्यपाल की मंजूरी मिलने के बाद ये कानून बन जाएगा। विधेयक में एससी वर्ग का आरक्षण 16 से बढ़ाकर 20, एसटी का 1 से बढ़कर 2, ईबीसी और OBC का 30 से बढ़ाकर 43, OBC महिलाओं का 3 प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस का 30 प्रतिशत होगा। इस तरह से कुल 75 प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। आरक्षण विधेयक को लेकर नीतीश कुमार ने कहा कि हम चाहते हैं कि केंद्र सरकार भी आरक्षण का दायरा बढ़ा दे। हम लोग चाहते हैं कि पैंसठ प्रतिशत आरक्षण को तत्काल लागू किया जाएगा। खास बात ये रही कि मुख्य विपक्षी दल BJP को इस विधेयक का समर्थन करना पड़ गया। सदन में नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी के उस सवाल का भी जवाब दिया जिसमें मांझी ने जाति सर्वे पर ही सवाल खड़े कर दिए थे। db live ki report.